NCERT new book से Circles चैप्टर का अब करेंगे सबसे last example, example number 5। Prove that the quadrilateral formed if possible by the internal angle bisectors of any quadrilateral is cyclic. मतलब क्या है, समझते हैं हम इस फिगर से। देखो जैसे देखो ये ए बी सी डी एक कोई quadrilateral दे रखा है और एंगल ए का internal bisector A H, angle B का इंटरनल बाइसेक्टर बी एफ, ऐसी एंगल सी का इंटरनल बाइसेक्टर सी एफ, ऐसी एंगल डी का इंटरनल बाइसेक्टर डी एच, और इनसे जो ये quadrilateral बन रहा है ना ई एफ जी एच, ये एक cyclic quadrilateral होगा। ये हमें प्रूव करना है, कब, अगर पॉसिबल हो तो, ठीक है। तो इसके अकॉर्डिंग हम समझ सकते हैं कि अगर एक कोई quadrilateral बन रहा है एक quadrilateral के इंटरनल बाइसेक्टर से, तब वो cyclic होगा। ये हमें यहाँ प्रूव करना है, ठीक है। तो चलिए सबसे पहले जो हमें प्रूव करना है वो हमने यहाँ लिख दिया टू प्रूव में, ठीक है। अब देखो यहाँ पर ये ट्रायंगल बन रहा है ए बी ई, इस ट्रायंगल में ये जो एंगल होगा, ये एंगल और इस cyclic quadrilateral जो हमें प्रूव करना है ई एफ जी एच का, ये एंगल, ये दोनों एंगल हमारे वर्टिकली अपोजिट एंगल के तहत ये दोनों इक्वल होंगे। चलो सबसे पहले ना हम इस ट्रायंगल में लेते हैं, ये एंगल पूरा ए का हाफ है, ये वाला जो एंगल है ना, ये एंगल इस एंगल ए का हाफ है, क्योंकि हमें गिवन है कि A H is the bisector of angle A. ऐसे ही ये जो एंगल इस पूरे का हाफ है, इतना वाला पार्ट, ठीक है, क्योंकि क्योंकि ये बी एफ जो है इस एंगल बी का बाइसेक्टर है, ठीक है। तो यहीं से पहले हम लिख देते हैं ये एंगल प्लस ये एंगल प्लस एंगल ये वाला जो अंदर है, इन तीनों का सम इक्वल टू 180 डिग्री, ठीक है। यहीं से हम शुरुआत करते हैं। देखो angle B A E, angle B A E plus angle A B E plus plus angle ये वाला angle A E B, A E B, इन तीनों का सम होगा कितना, 180 डिग्री। बात समझ में आ गई। ये एंगल को ले, ये एंगल को नाम हमने दे दिया एंगल ए बी ई, और इस एंगल को नाम दे दिया एंगल बी ए ई, और इस एंगल को ए ई बी, ठीक है। इन तीनों का सम होगा 180 डिग्री। अब क्योंकि हमें ये एंगल चाहिए तो हम इसके फॉर्म में चेंज कर लेते हैं इन दोनों को। तो एंगल ई यहाँ पर कौन सा बना, एंगल ए ई बी, तो एंगल ए ई बी हम क्या लिख देंगे, और angle A E B equal to A E B, A E B equal to क्या होगा, 180 डिग्री माइनस इन दोनों एंगल को हम दूसरी तरफ भेज देंगे राइट साइड में, और मैं ब्रैकेट में बंद कर दे रहा हूँ, ठीक है। तो angle, angle B A E, B A E plus angle A B E, ठीक है। अब एक काम और करते हैं, 180 डिग्री को ऐसे ही लिखा माइनस, अब देखो यहाँ क्योंकि ए एच जो एंगल ए का बाइसेक्टर है, बी एफ जो एंगल बी का बाइसेक्टर, तो इस एंगल को हम हाफ ऑफ एंगल ए लिख सकते हैं, ठीक है। एंगल बी ए ई को हम क्या लिख सकते हैं, हाफ ऑफ एंगल ए। ऐसी एंगल ए बी ई इसको हम क्या लिख सकते हैं, हाफ ऑफ एंगल बी। तो माइनस मैं यहाँ पर लिख देता हूँ ब्रैकेट के अंदर half of angle B A E को हम क्या लिख सकते हैं, half of angle A plus ऐसी ए बी ई, इस एंगल को क्या लिख सकते हैं, half of angle B, half of angle B, ठीक है। अब हम थोड़ा सा कॉमन और ले लेते हैं यहाँ से one by two, one eighty degree minus one by two हमने कॉमन लिया, क्या बचेगा angle A plus angle B. ये बात आपको समझ में आ गई। अब देखिए ये हुआ हमारा angle A E B, angle A E B कौन सा है, एंगल ए ई बी। अब एंगल ए ई बी ये जो एंगल होगा ये इस एंगल के बराबर होगा, इस एंगल का नाम क्या एंगल एफ ई एच या एच ई एफ हम बोल सकते हैं, ठीक है। आल्सो ये जो एंगल है, नाम जो हमने दिया angle, F E H, F E H, sorry नाम थोड़ा गड़बड़ हो गया, एंगल एफ ई एच, ठीक है। मैं आपको फिर बताता हूँ एफ ई एच कौन सा है। एंगल एफ ई एच ये एंगल हमारा इस एंगल के बराबर होगा जो हमने ये वाला एंगल हमने यहाँ पे ये इक्वल करा है इसके, तो angle F E H equal to हो जाएगा इसके, कितना, पहले तो नाम ही देता हूँ एंगल ए ई बी के बराबर, और ये कितना दे रखा है 180 डिग्री माइनस, ये हम लिख देते हैं half of angle A plus angle B. Reason क्या होगा इसका, इसका रीजन होगा वर्टिकली अपोजिट एंगल, ठीक है, क्योंकि ये एंगल और ये एंगल दोनों क्या आपस में वर्टिकली अपोजिट हैं। जब इस तरह से दो लाइन कट कर रही होती, क्रॉस कर रही होती है, तो ये आमने सामने वाले एंगल इक्वल होते हैं, इनको क्या बोलते हैं, वर्टिकली अपोजिट एंगल, ठीक है। तो यहाँ से angle F E H, F E H जो हमें cyclic quadrilateral प्रूव करना है, उसका एक एंगल हमने इन दोनों एंगल के फॉर्म में लिख दिया, 180 degree minus half angle A plus angle B, ठीक है। इसको हमने नाम दे दिया इक्वेशन फर्स्ट। ये बात आपको समझ में आ गई। जैसे हमने ये एंगल इन दोनों एंगल के फॉर्म में हमने ये चेंज कर दिया, ऐसे ही देखो इस ट्रायंगल में डी जी सी, इस ट्रायंगल में भी हम ऐसे ही चेंज कर सकते हैं, ठीक है। तो हम यहाँ लिख देते हैं सिमिलरली, ये जो एंगल होगा पहले हम इस इक्वेशन की तरह ही हम यहाँ से बना लेते हैं। तो एंगल क्या होगा, एंगल, चलो मैं नाम देता हूँ डी जी सी, तो एंगल डी जी सी ये क्या होगा 180 degree minus half of angle, angle C plus D, ऐसे ही होगा बताइए। जैसे हमने ये वाली जो इक्वेशन बनाई थी 180 degree minus half A plus B, क्योंकि ये बाइसेक्टर और ये बाइसेक्टर था, ऐसे ही एंगल डी का बाइसेक्टर डी जी और ऐसे ही एंगल सी का बाइसेक्टर ये सी जी है, ठीक है। तो यहाँ से हम लिख सकते हैं एंगल डी जी सी, ये अंदर वाला जो एंगल है ना ये वाला, एंगल डी जी सी क्या हुआ, 180 degree minus half of angle C plus D, इस पूरे का और इस पूरे का हाफ, ठीक है, क्योंकि इन तीनों एंगल का सम 180 डिग्री है, जैसे हमने यहाँ पे प्रूव किया था, ठीक है। तो यहाँ से हम ये लिख सकते हैं एंगल, अ, डी जी सी है, ये ध्यान रखना, ये सी है, ई नहीं है। डी जी सी कितना होगा, 180 degree minus angle C plus D. अब ऐसे ही देखो ये एंगल और ये एंगल, ये दोनों क्या है, वर्टिकली अपोजिट एंगल है, तो इस एंगल को हम नाम देंगे एंगल एफ जी एच। तो एंगल एफ जी एच किसके बराबर हो, एंगल डी जी सी के बराबर। तो मैं यहाँ लिख सकता हूँ angle F G H equal to होगा एंगल डी जी सी के बराबर, एंगल डी जी सी के बराबर। और ये कितना होगा एफ जी एच, जब डी जी सी के बराबर है तो हम ये पूरा का पूरा यहाँ छाप देंगे, यानी कि 180 degree minus half of angle C plus angle D. बात समझ में आ गई। अब इस इक्वेशन को हम नाम दे देते हैं सेकंड, और फर्स्ट इक्वेशन हमारी कौन सी थी, ये वाली, ठीक है, इसको जो हमने नाम दिया था फर्स्ट ये इक्वेशन। अच्छा, इसका भी रीजन क्या होगा, vertically opposite angles are equal, ठीक है। अब एक काम करते हैं, इन दोनों को हम जोड़ देते हैं, फर्स्ट इक्वेशन और सेकंड इक्वेशन को जोड़ देते हैं। सबसे पहली बात मैं आपको थोड़ा सा बता दूं कि, अ, cyclic quadrilateral होता क्या है। cyclic quadrilateral की एक प्रॉपर्टी है कि अपोजिट एंगल का सम 180 डिग्री होता है। या तो हम ये वाला एंगल प्लस ये वाला एंगल इक्वल टू 180 डिग्री प्रूव कर दें दोनों का सम, या फिर हम इन दोनों का सम 180 डिग्री प्रूव कर दें, ठीक है, तब हमारा एक quadrilateral एक cyclic quadrilateral कहलाएगा। अब जरा इन दोनों इक्वेशन को ऐड करते हैं तो देखो क्या आता है। Adding first and second, first और सेकंड इक्वेशन को जो हम ऐड करते हैं तो क्या आएगा इन दोनों को, तो देखो क्या आएगा, ये क्या है एफ ई एच और यहाँ पर एफ जी एच, तो angle F E H plus angle F, F sorry F G H, ठीक है। एफ ई एच को हमने यहाँ लिखा और दूसरी इक्वेशन का एफ जी एच को हमने यहाँ लिखा। इन दोनों इक्वेशन के जो लेफ्ट साइड वाले जो पार्ट है उनको हम पहले इधर प्लस कर देते हैं लेफ्ट में, इक्वल टू, अब जो राइट साइड वाले पार्ट है उनको हम राइट साइड में प्लस कर देंगे, तो 180 डिग्री माइनस जो ब्रैकेट में लिखा है उसको हम ऐसे छाप देते हैं हाफ और angle A plus angle B, ये तो वो फर्स्ट इक्वेशन का, प्लस सेकंड इक्वेशन का जो राइट साइड वाला पार्ट था वो हम यहाँ लिख देते हैं। तो ये क्या है 180 डिग्री माइनस हाफ और ब्रैकेट में क्या है angle C plus angle D. यहाँ तक कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। अब देखिए यहाँ पर ये सब इधर जुड़ रहे हैं तो 180 डिग्री और 180 डिग्री इन दोनों को जोड़ेंगे तो ये आ जाएगा 360 डिग्री। क्लियर। यहाँ देखो minus half angle A plus B minus half angle C plus D, यहाँ से minus half minus half common लिया जा सकता है बाहर, माइनस हाफ ले लेते हैं और ब्रैकेट के अंदर हम क्या लिख देंगे angle A plus angle B.
जो हाफ के साथ ये था, हाफ हमने बाहर लिया तो एक तो ये लिख दिया, यहाँ से भी हमने हाफ बाहर ले लिया तो ये लिख देंगे अंदर ब्रैकेट के अंदर, angle B plus angle C plus angle D, ठीक है। अब इसके बाद आप देखिए किसी भी quadrilateral में चारों एंगल का सम कितना होता है, 360, ये बात आपको पता है। तो यहाँ पर देखो एंगल ए पूरा, एंगल बी पूरा, एंगल सी पूरा प्लस एंगल डी, क्योंकि A B C D quadrilateral है तो इन चारों एंगल का सम कितना आएगा, 360 डिग्री। तो यहाँ पर वही तो है, angle A plus angle B plus angle C plus angle D, तो इन चारों के सम की जगह हम क्या ले सकते हैं, 360 डिग्री, ठीक है, 360 डिग्री इन चारों की जगह लिखा। तो यहाँ पे कोई साइन नहीं तो मल्टीप्लाई छुपा हुआ है, ठीक है। 2 से हम इसको कैंसिल आउट कर देंगे, एक मिनट थोड़ा आगे बढ़ा लेता हूँ। हम्म। तो 2 से इसको कैंसिल आउट करा तो ये क्या बचा, 180 डिग्री, और यहाँ पर 360 डिग्री माइनस 180 डिग्री कितना आ गया, ये आ गया इक्वल में कितना आ गया, 180 डिग्री। और ये क्या था, ये था ये दोनों एंगल, यानी कि angle F E H plus F E H plus angle F G H, F G H. यहाँ पर देखो इन दोनों एंगल का सम कितना आ रहा है हमारा 180 डिग्री, ठीक है। अब हम देखते हैं इस quadrilateral में छोटा सा जो quadrilateral बना है, यहाँ पर एफ ई एच, ये जो एफ ई एच है, ये F E H plus angle F G H, F G H, जब अपोजिट एंगल का सम हमारा 180 डिग्री आ रहा है, इसका मतलब ये जो हमारा quadrilateral है क्या है, ये एक cyclic quadrilateral, ठीक है। मैं यहाँ लिख देता हूँ, it implies that opposite angle sum या सम ऑफ अपोजिट एंगल, आप ऐसे भी लिख सकते हो, वो ज़्यादा बेहतर लैंग्वेज होगी। अपोजिट एंगल सम ऑफ जो quadrilateral का नाम है ना वो लिख देते हैं, ऑफ quadrilateral, ऑफ quadrilateral क्या नाम है इसका, E F G H is 180 degree, ठीक है। हमने लिखा opposite angle sum, it implies, इसका मतलब ये हो कि अपोजिट एंगल का सम 180 डिग्री आ रहा है, तो हमने यहाँ लिख दिया it implies that opposite angle sum of quadrilateral F G H is 180 degree, therefore E F G H is cyclic, ठीक है। बात समझ में आ गई। तो हमें cyclic quadrilateral प्रूव करना था, cyclic quadrilateral हमारा हो गया, यही हमें प्रूव करना था। उम्मीद करता हूँ आपको ये एग्जाम्पल समझ में आया होगा। अगर आपको इस चैप्टर के किसी भी क्वेश्चन में, किसी भी थ्योरम में डाउट है तो आप प्ले, जो Playlist है वो जरूर चेक करना, मैंने उसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Okay, thank you.